हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे से होंगे। दोस्तों इस वीडियो में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं स्टैटिक्स के, संख्यायिकी के और बीएड के एतबार से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हम बात करें डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी, तो हर साल इससे पंद्रह नंबर का एक सवाल पूछा जाता है। वो प्रश्न क्या है? सहसंबंध गुणांक ज्ञात करना, to find coefficient of correlation. तो in this video we are going to find that one. हम किस मेथड से सॉल्व करेंगे? हम सॉल्व करेंगे ऑर्डर डिफरेंस मेथड से, क्रम अंतर विधि से, जो कि आसान है, बहुत ही सरल है। तो सबसे पहले ये प्रश्न देखिए, ये वही प्रश्न है जो कि अवध विश्वविद्यालय के बीएड सेकेंडरी में पूछा गया था। और यहाँ पे लिखा है कि नीचे दस विद्यार्थियों के विज्ञान और गणित के प्राप्तांक दिए गए हैं और इसमें हमें सहसंबंध गुणांक प्राप्त करना है क्रम अंतर विधि से। और दो चार्ट यहाँ पे दिया गया है, जिसमें एक में विज्ञान के प्रश्न और ए, एक सॉरी एक में विज्ञान के प्राप्तांक और दूसरे में मैथ्स के प्राप्तांक यहाँ पे मेंशन है। ठीक है, कभी-कभी एक्स और वाई करके भी दिया जाता है, बट it's fine. सो हम चलते हैं इसका Coefficient of correlation, सहसंबंध गुणांक ज्ञात करने, रैंक डिफरेंस मेथड यानी कि क्रम अंतर विधि से। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इसी प्रश्न को हमने यहाँ पे नोट कर लिया। ठीक है, नोट करने के बाद सबसे पहला काम आप यहाँ पे एन निकालेंगे। एन क्या है? नंबर्स ऑफ स्टूडेंट, कि कितने स्टूडेंट्स हैं। तो इस प्रश्न में तो नंबर्स ऑफ स्टूडेंट दस ऑलरेडी दिया है। अगर इनकेस दस ना दिया हो तो इनके प्राप्तांकों की संख्याओं को अगर आप गिन लेंगे तो यहाँ पे दस प्राप्त हो जाए। चलिए एक बार गिन लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, टोटल दस है। तो हमने एन फाइंड आउट कर लिया दस। अब इसके बाद हमें क्या करना है? इसके बाद बड़ा ही आसान सिंपल सा मेथड हमारा यहाँ स्टार्ट होता है। हमें तीन अन्य कॉलम बनाने हैं, हमने तीन ऐसे कॉलम बना लिया। इसके बाद हमने ऊपर लिख दिया आर वन, उसके बाद are to और नीचे हमने डी लिख दिया। D is nothing but R one minus R two. R one क्या है? आर वन हमें रैंक डिसाइड करना है, जो फर्स्ट सब्जेक्ट्स के उनके प्राप्तांक है, उनके मार्क्स है, उसको हमें रैंक देना है। तो रैंक का सिंपल सा फॉर्मूला होता है कि जिस बंदे का सबसे ज़्यादा नंबर होता है उसका सब उसका रैंक एक होता है, उससे कम वाले को रैंक दो, उससे कम वाले को रैंक तीन। तो इसी प्रकार से चले जो साइंस और विज्ञान के स्टूडेंट हैं उनको हम रैंक देते हैं। तो इसमें देखिए सबसे अच्छा नंबर किसका है? अठासी। तो अठासी को हमने रैंक दे दिया और उसके कम सत्तासी, सत्तासी को हमने रैंक टू दे दिया। तो दोस्तों इस प्रश्न में बड़ा आसान है कि इसमें सीरियल वाइज से विज्ञान के नंबर हैं, तो हमें इसमें ज़्यादा कुछ नहीं सोचना। हम यहाँ पे रैंक डिसाइड करते थे। अठासी वाले को रैंक वन, सत्तासी वाले को रैंक टू, पचासी को रैंक थ्री, चौरासी को रैंक फोर, इक्यासी को रैंक फाइव, उन्यासी को रैंक सिक्स, सेवेंटी सिक्स को रैंक सेवन, सेवेंटी फाइव को रैंक एट और सेवेंटी थ्री को रैंक नाइन, सेवेंटी टू को रैंक टेन। दस विद्यार्थियों के हमने रैंक इस प्रकार से डिसाइड कर लिया। अब चलते हैं are to में। Are to है, ये भी रैंक डिसाइड करना है। रैंक किसका? मैथ वालों का रैंक। और मैथ में थोड़ा हमें सावधानी यहाँ पे ये बरतना होगा क्योंकि यहाँ के मार्क्स सफल है, मतलब किसी ऊपर वाले मतलब ज़्यादा कम बीच में मिक्स करके दिए हैं, तो इनका रैंक थोड़ा सावधानी से हम डिसाइड कर लेते हैं। बड़ा ही आसान मेथड है। इसमें भी जो सबसे ज़्यादा नंबर कौन सा है?
सबसे ज़्यादा नंबर इसमें आप देखेंगे 73 है, 73 को हमने रैंक 1 दे दिया। 73 से थोड़ा कम किसका है, 73 से थोड़ा कम है 71, हमने 71 को दो कम दो रैंक दे दिया। 71 कम 1 से कम है 69, 69 को 3, इसी प्रकार से 65 को 4 और 61 को 5 और इसी प्रकार से दोस्तों 60 को हमने 6 रैंक दे दिया और ठीक से हमने पूरा रैंक डिसाइड कर दिया। 59 को 7 और 57 को 8 और यहाँ पे 51 को 9 और 40 को 10 लास्ट में। तो रैंक 1 डिसाइड कर लिया हमने, रैंक सॉरी R1 decide कर लिया, R2 decide कर लिया। दोस्तों ये बहुत सावधानी से करना पड़ेगा क्योंकि एक गलती फिर पूरा प्रश्न गलत कर देगी। अब इसके बाद से लगभग सवाल आपका आधा से ज़्यादा सॉल्व हो गया। अगर आपने सावधानी से रैंक डिसाइड कर लिया तो सारा प्रश्न आपका सॉल्व हो गया, ठीक है। उम्मीद है रैंक डिसाइड करने में कोई मैथ नहीं है, बस सिंपल सा जो नंबर ज़्यादा है उसका एक रैंक, उससे कम दो रैंक, उससे कम तीन रैंक, इस प्रकार से आपने रैंक डिसाइड कर लिया। अब जो नेक्स्ट कॉलम है वो है डी। डी क्या है, डिफरेंस है, इन दोनों का अंतर है। आर वन में से are to को माइनस कर दीजिए। ओके दोस्तों, हमने आर वन में से are to को यहाँ पे बस माइनस कर देना है, ठीक है। तो आर वन वन है और are to four है, वन माइनस फोर करेंगे तो माइनस थ्री, माइनस को भी लिखिए और अभी माइनस को भी हटाएंगे अगले कॉलम में, लेकिन यहाँ पे माइनस को लिख लीजिए। बहुत आसान मेथड है। एक में से चार, चूंकि एक छोटा है चार बड़ा है, ये तो सिंपल सी गणित है, एक छोटा है चार बड़ा है तो माइनस लग जाएगा, तो वन माइनस फोर थ्री। उसी प्रकार से दो में से तीन गया a minus one, three minus two one, यहाँ थ्री माइनस टू वन हो गया, four minus seven minus three, five minus nine minus four, six minus ten minus four, seven minus five two, eight minus six two, nine minus eight one और टेन माइनस वन नाइन। दोस्तों सावधान, माइनस से बिल्कुल मत घबराइए, छोटी सी सिंपल सी मैथ है कि छोट कम में से ज़्यादा को घटाएंगे तो माइनस हो जाएगा, बट साधारण सा मैथ है। तो हमने यहाँ पे डिफरेंस निकाल लिया R one minus R two. अगर आप चाहें तो माइनस को हटा के केवल प्राप्तांक लिख सकते हैं, जो ये माइनस थ्री माइनस वन और वन आया है, आप चाहें तो बस ये भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अपनी सुविधा के लिए अगर हम यही माइनस करते हैं तो गलतियों के चांसेस कम रहते हैं। अगर इतना कर लिया तो बस सवाल आपका हल हो गया। बस अंततः एक और कॉलम बढ़ा दीजिए और जो आपका ये प्राप्तांक निकला है ना, जिस माइनस से हम ज़्यादा घबरा रहे हैं उसको उड़ा देते हैं, मतलब इसका स्क्वायर कर देते हैं, तो डी स्क्वायर निकाल लेते हैं। डी स्क्वायर क्या, थ्री का स्क्वायर नाइन, माइनस वन का स्क्वायर वन, वन का स्क्वायर वन, माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन, माइनस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, माइनस फोर का सिक्सटीन, टू का स्क्वायर फोर, टू का स्क्वायर फोर, वन का स्क्वायर वन, नाइन का स्क्वायर एटी वन। तो हमने इसका स्क्वायर निकाल लिया, इसका वर्ग कर लिया। वर्क करने के बाद आपका प्रश्न यहीं खत्म होता है ऑलमोस्ट। अब लास्ट में सबको जोड़ लीजिए, सिग्मा डी स्क्वायर मतलब the sum of all the D square, इन सबको जोड़ लीजिए। इन सबको जोड़ेंगे तो 142 मिलेगा आपको, और 142 आने के बाद आपका प्रश्न यहाँ पे सॉल्व हो जाता है। एक छोटा सा फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला जो rho is equals to one minus six summation of D square divided by n into n minus n square minus one.
ये है फॉर्मूला, ये फॉर्मूले को स्पेयरमैन का फॉर्मूला कहते हैं और इस मेथड को स्पेयरमैन मेथड भी कहते हैं। रो क्या है, यही सहसंबंध गुणांक है, जहां डी तो हमें पता ही है और एन कुल विद्यार्थियों की संख्या है। तो इस प्रकार से इस फॉर्मूले पे हमें जो भी हमने निकाला है वो रख देंगे। तो हमने सिक्स, हम चले सॉल्व करते हैं इस प्रश्न को। तो rho is equals to one minus six की जगह पे सिक्स और D square, sum of D square की जगह पे वन फोर्टी टू और एन की जगह पे हंड्रेड, सॉरी वन एन की जगह पे टेन और एन स्क्वायर की जगह पे हंड्रेड और माइनस वन। इस प्रकार से इस वैल्यू को हम यहाँ रख देते हैं। ओके, नेक्स्ट दोस्तों R sorry rho minus rho is equals to one minus six into one forty two is equals to eight fifty two और ten into ninety nine is equal to नौ सौ नब्बे। तो इस प्रकार से हमने इसको हल कर दिया। रो इज इक्वल्स टू आएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा zero point eight six, rho is equals to one minus zero point eight six, इसको सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा जीरो पॉइंट वन फोर। बस कुछ नहीं करना, आपको फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर देना, वैल्यू आपने बहुत आसानी से निकाल लिया। तो इस प्रकार से रो की वैल्यू कितनी आई, रो की वैल्यू आई जीरो पॉइंट वन फोर। अब यहाँ पे थोड़ी सी सावधानी बरतने की बात है। अब आप सोचेंगे ये तो दशमलव में आ गया। दोस्तों जब भी हम सहसंबंध गुणांक ज्ञात करते हैं तो इसकी वैल्यू हमेशा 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 इसकी वैल्यू प्लस वन से कम और माइनस वन से ज़्यादा आती है। मतलब प्लस वन और माइनस वन के बीच में ही इसकी वैल्यू आएगी ना, प्लस वन से एक वन पॉइंट वन भी नहीं आ सकती। अगर वन पॉइंट वन भी आता है तो ये आपका सवाल गलत है, ठीक है। और माइनस वन से कम, माइनस वन से ज़्यादा आएगी, अगर माइनस टू आ गया तो ये प्रश्न गलत है, ये आपका सवाल गलत हो जाएगा, ठीक है। इवन माइनस वन पॉइंट वन भी नहीं आ सकता, माइनस वन और प्लस वन के बीच जीरो आ सकता है, ठीक है। तो हमें यहाँ पे क्या प्राप्त हुआ, हमें प्राप्त हुआ 0.14। तो यही आपका सहसंबंध गुणांक हो गया। अब इसकी थोड़ी सी व्याख्या करनी होती है तो हम थोड़ी सी व्याख्या कर लेते हैं। व्याख्या इसकी क्या होगी, इसकी दोस्तों व्याख्या होगी सहसंबंध गुणांक की कि ये जो प्राप्तांक है दोस्तों, इस प्राप्तांक में विद्यार्थियों के गणित एवं विज्ञान के प्राप्त अंकों में धनात्मक सहसंबंध है। So there is the positive correlation between science and maths marks of the student. इनके बीच में धनात्मक, चूंकि यह संख्या धनात्मक आई है, पॉजिटिव आई है, इसीलिए इसके बीच धनात्मक संबंध होगा। अगर नेगेटिव आती तो ऋणात्मक, नेगेटिव कोरिलेशन होता, ऋणात्मक सहसंबंध होता। अगर शून्य आता इसका जवाब तो यह शून्य संबंध होता, शून्य सहसंबंध होता, नल कोरिलेशन होता, जीरो कोरिलेशन होता। इसका मतलब क्या होता है, थोड़ा इस चार्ट को देखिए, यहां से समझ में आ जाएगी। अगर पॉजिटिव आया, जीरो से ज्यादा आया, पॉजिटिव आया, जीरो पॉइंट वन भी आ गया, ठीक है, जीरो पॉइंट टू भी आ गया, पॉजिटिव आया तो धनात्मक सहसंबंध। अगर माइनस जीरो पॉइंट वन आ गया तो ऋणात्मक सहसंबंध, और केवल जीरो आ गया तो शून्य सहसंबंध, ठीक है, समझ में आ गया दोस्तों। तो अक्सर आपसे बीएड में बस ये कहा जाता है कि आप सहसंबंध गुणांक ज्ञात करिए, to calculate the core coefficient of correlation and explain it, अपने परिणाम की व्याख्या करिए, अपने परिणाम की, अपने रिजल्ट के एक्सप्लेन करना है। तो बस जब Coefficient of correlation निकालना होगा तो इस मेथड से, क्रम अंतर विधि से आप इस प्रकार से निकाल लीजिए। और जब व्याख्या करने की बात आए तो व्याख्या करने के लिए आपको पूरा प्रश्न बिल्कुल नहीं देखना, आपका बस उत्तर देख लीजिए। अगर आपके आंसर पॉजिटिव में है तो पॉजिटिव कोरिलेशन, अगर आपका आंसर नेगेटिव है, ऋणात्मक है तो नेगेटिव कोरिलेशन, अगर आपका आंसर शून्य है तो जीरो कोरिलेशन, शून्य कोरिलेशन, शून्य सहसंबंध आप लिख सकते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से हमें प्रश्न को हल करना है। उम्मीद है दोस्तों समझ में आया होगा। थोड़ा सा एक रिकैप कर लेते हैं। बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला था कि प्रश्न को आपने ऐसे ही उतार लिया, उसके बाद आपने एन लिख लिया, और एन, एन क्या होता है, numbers of students, number of कि, कि कितने प्रश्न में कितने अंक दिए गए, द नंबर्स ऑफ नंबर्स, तो कितने अंक दिए गए। उसके बाद आपको रैंक डिवाइड करना है, इन दोनों का रैंक वन और रैंक टू, हमने आर वन और आर टू डिवाइड कर लिया, और रैंक में जिसका सबसे ज़्यादा नंबर उसका रैंक उतना ही कम, एक रैंक होगा, उससे कम वाले का दो। इसी प्रकार से दोनों का रैंक करके इन दोनों को आपस में घटा लेते हैं, और घटाने के बाद उसका स्क्वायर करके सब आपस में जोड़ लेते हैं। बस एन निकल गया, डी निकल गया, और इस स्पेयरमैन के फॉर्मूले पे हमने रख दिया और सॉल्व कर लिया। सिंपल सा मेथड। हमें जो प्राप्तांक मिलेगा उससे हम डिसाइड करेंगे कि सहसंबंध धनात्मक होगा कि ऋणात्मक होगा कि शून्य होगा। The coefficient of correlation would be positive, negative और नल और जीरो। ठीक है, so this is the method that how to solve coefficient of correlation by rank difference method. क्रम अंतर विधि से सहसंबंध गुणांक प्राप्त करने की यह मेथड थी। मेरी कोशिश थी कि मैं आपको बता दूं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप शेयर करके दूसरों तक बता सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी हो, चीज़ें समझ में आई हो तो कमेंट में फीडबैक भी मुझे बता सकते हैं। दोस्तों कभी मैं शुरू में नहीं कहता subscribe and all this things, because I believe if I work better, if I work hard, if I work good, you will guys will definitely subscribe my channel and definitely you will share your sweet word in the comment box. दोस्तों कमेंट में बताना जरूर ना भूले, जरूर बताना कमेंट में कि मेरी कार्य कैसा लगा आपको, मेरे पढ़ाने का तरीका कैसा लगा। अच्छा लगा हो तो मुझे मोटिवेशन मिलता है, मैं और हार्ड वर्क करता हूँ। और अगर अच्छा ना लगा हो तो फीडबैक के तौर पे आप मुझे बता सकते हैं ताकि मैं अपने वीडियो में और सुधार करूँगा। दोस्तों इस प्रश्न को यहीं ख़त्म करते हैं। एक और समस्या आती है कोरिलेशन से संबंधित, उसको हम डिस्कस करेंगे अगले वीडियो में। तो बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, नए प्रश्न के साथ। तब तक अपना अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।